डाउट से स्टार्ट करते हैं। तो
मेरा थोड़ा सा भी
हाँ पूछिए।
कि अभी देखो मेरा प्लान ए तो आईआईटी बैंगलोर का पेपर है, तो अगर प्लान बी mathematics एंड Computing रखेंगे तो उससे कुछ अच्छा फायदा है कॉर्पोरेट में?
प्लान ए है एमएससी statistics का, प्लान बी है mathematics एंड Computing का, ये कह रहे हो? तो कोई उसका फायदा है? फायदा है ना, प्लेसमेंट वही हो। देखो एक्चुअली जब <laughs> कॉर्पोरेट में जाओगे तो वहाँ काम अलग होता है, वहाँ सब्जेक्ट थोड़ी होते, सब्जेक्ट जैसे यहाँ पे पढ़ रहे हैं। एक्चुअली यहाँ पे तुमने जो स्किल सीखा वो यूज़ करना है। तो हो सकता है एमएससी statistics वाले को वही जॉब ऑफर हो रहा है जो mathematics एंड Computing वाले को हो रहा है। तो वहाँ कुछ जॉब में कोडिंग की रिक्वायरमेंट होती है, कुछ जॉब में है ना एनालिसिस की रिक्वायरमेंट होती है। डिफरेंट जॉब का डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स हैं, तो वो आपको देखना पड़ेगा। बट हाँ, बेनिफिशियल है आईआईटी गुवाहाटी में एमएससी mathematics एंड Computing है, उसमें अच्छा प्लेसमेंट होता है, तो इस तरह से है। या एमएससी statistics का तो प्लेसमेंट है ही, तो इवन mathematics एंड Computing से भी प्लेसमेंट ले सकते हो। लेकिन उसके लिए फिर से वही है कि जैसे Computing में कंप्यूटर साइंस पढ़ाएंगे, mathematics में mathematics है, कुछ कोर्सेज हो सकता है तुम्हें अलग से पढ़ना हो, मशीन लर्निंग ये सब अलग से पढ़ना पड़ेगा, बाकी उसके जो रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं जो कंपनी की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से। बट हाँ, mathematics एंड Computing भी यूजफुल है, प्लेसमेंट उससे भी हो जाएगा, ठीक है। ये
तो उसका स्कोर एमएस का एक्सेप्ट करेंगे या एमए का बोर्ड का एक्सेप्ट करेंगे?
क्या क्या एमएस और एमए,
स्कोर एक्सेप्ट कर सकते हैं या फिर बस एमए का स्कोर एक्सेप्ट करते हैं Computing?
Mathematics एंड Computing जो आईआईटी गुवाहाटी वाले हैं वो सिर्फ IIT-JAM mathematics से एडमिशन लेता है। बाकी जैसे एक अभी साल एनआईटी हमीरपुर है तो वो IIT-JAM एमएस से एमएससी mathematics एंड Computing में एडमिशन दे रहा है। बाकी जैसे और आईआईटी जैसे एनआईटी की बात करूँ, एनआईटी हमीरपुर है, ये mathematics एंड Computing में एमएससी कराता है जैम एमएस के थ्रू। बाकी एनआईटी दुर्गापुर और एनआईटी मेघालय और डिफरेंट एनआईटीज हैं जो एमएससी mathematics में ऑफर करते हैं जैम एमएस के थ्रू भी। फिर बाकी जैसे एनआईटी त्रिची है, एमएससी कंप्यूटर साइंस ऑफर करता है एमएस के थ्रू, तो ये हो गया। बाकी triple IT Lucknow MSc data science offer करता है एमएस के थ्रू, एमए के थ्रू भी करता है वो। और ऐसे ही एक आ, पुणे में कोई है डिफेंस इंस्टीट्यूट ऐसा कुछ है, तो आईआईएफटी ऐसा कुछ नाम है, आईआईटी या समथिंग है, है ना, आ, उसमें कुछ ऐसा है डिफेंस से रिलेटेड है, डी समथिंग डिफेंस टेक्नोलॉजी ऐसा कुछ है ना, डी टी, तो समथिंग इंस्टीट्यूट है पुणे में, मुझे पूरा नाम अभी एग्जैक्टली याद नहीं है, पर वो भी एमएससी डेटा साइंस ऑफर करती है जैम एमएस के थ्रू। तो लेकिन जो mathematics एंड Computing आईआईटीज में है वो सिर्फ जैम एमए के थ्रू लेते हैं, जैम एमए के थ्रू ही लेंगे। आईआईटी में जो आईआईटी कॉलेज में जो एमए mathematics एंड Computing वो सिर्फ जैम एमए के थ्रू ही होगा, ठीक है।
तो बॉम्बे में Computing वो फर्स्ट ईयर
किसमें? नहीं, बॉम्बे में एमएससी mathematics है, सो प्योर mathematics जैम एमए के थ्रू मिलेगा। हाँ डायट, यस यस राजीव सही बता रहे हैं आप, डायट है, है ना, defence institute of advance technology ना पुणे में, हाँ डायट पुणे है, तो वो defence institute of advance technology है जो एमएससी डेटा साइंस कराती है जैम एमएस के थ्रू भी पुणे में, है ना। तो वो तो ये सब एस सी सी एम एन के थ्रू। क्या
मैं पूछ रहा था गुवाहाटी में कट ऑफ रैंक कितनी लगती है?
वो तुम पोर्टल देखो, मुझे याद नहीं है कितनी लगती है, तुम ओपनिंग क्लोजिंग रैंक देखो यहाँ पे, इतना दिमाग क्यों तुम इतना, जैसे थोड़े से थोड़े से खुद ही एफर्ट्स मार लो ना। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखा था फिर भी दिमाग खाना है, तुम इत, इतना तो यहाँ पे जाके देख लो। ऐसा थोड़ी मैं, मुझे सब कुछ पता थोड़ी पता है, मैं भी देख के ही बताऊंगा, मुझे ऐसा डायरेक्टली कुछ नहीं पता है। देखो यहाँ पे लिखा होगा ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक, इस पे जाओ देखो किस कौन सा लिस्ट चाहिए। चलो फिफ्थ एडमिशन लिस्ट आ गई, फिफ्थ के मैं सर्च कर लेता हूँ, क्या चाहिए, एमए के थ्रू देख लो, यहाँ पे जैम एमए सर्च कर लो, एम ए सर्च कर लो, जैम एम ए। अब देखो एमए के थ्रू कहाँ एडमिशन होता है, तो ये देखो जैम एमए के through IIT Bombay MSc mathematics है, IIT Bombay एमएससी ये डुअल डिग्री यहाँ इन्वायरमेंटल साइंस है। मैं सीधा उस कोर्स पे आता हूँ जहाँ देखो मंगा है, आईआईटी गुवाहाटी में एमएससी mathematics एंड कंप्यूटिंग है, एमए से एडमिशन होता है। टोटल रैंक देख लो, अब तुम जनरल कैटेगरी में थर्टीन रैंक वालों ने लिया था, थर्टीन से सेवेंटी फाइव पे क्लोज हो गया वो जनरल कैटेगरी का। ईडब्ल्यूएस में वन थर्टीन पे ओपन हुआ, वन सेवेंटी वन पे क्लोज हो गया। ओपन हुआ मतलब पहला बच्चा जो इस कोर्स में एडमिशन लिया है वो वन, उसका रैंक वन थर्टीन है, और जो लास्ट बच्चा जहां तक एडमिशन ऑफर हुआ है वन सेवेंटी वन है। ये ओबीसी का होगा सेवेंटी सिक्स से वन फोर्टी नाइन, ये एससी का होगा नाइन्टी नाइन से फाइव फिफ्टी, एसटी का होगा ये वो वन थ्री सिक्स वन से यहाँ तक। देख लो क्या कैटेगरी यहाँ लिखा होता है, कैटेगरी यही है ना, हाँ ठीक है, general, EWS, OBC, SC, ST. तो ये ओपनिंग रैंक, क्लोजिंग रैंक यहाँ जाके चेक कर लो, ठीक है भाई, तुम्हारा आंसर मिल गया। तो जनरल में जाने के लिए तुम्हें आईआईटी गुवाहाटी में दो कोर्स है, एमएससी mathematics और एमएससी mathematics एंड कंप्यूटिंग। तो उसके लिए तुम्हें जनरल में हो तो 75 रैंक के अंडर इस बार एडमिशन हुआ, थोड़ा ऊपर नीचे होते हैं, अगली बार हो सकता है कि 70 तक ही मिले या 80 तक भी मिल सकता है, तो वो डिपेंड करता है बच्चे का रैंक कैसा है, फ्लक्चुएट करते थोड़े से। ओबीसी में अगर ईडब्ल्यूएस में वन सेवेंटी वन तक मिल जाएगा जैम एमए में, अगर ओबीसी में वन फोर्टी नाइन तक मिल जाएगा, एससी में वो फाइव फिफ्टी मिलेगा, एसटी में वो वन थ्री एट फाइव तक मिलेगा। पीडब्ल्यूडी मतलब जो है ना फिजिकली वो है या क्या बोलते हैं डिफरेंटली एबल्ड हैं, उनके लिए सिक्स सिक्स फोर सिक्स रैंक तक एडमिशन हो रहा है। तो ये वेबसाइट पे अवेलेबल डाटा, ठीक है, ओके, हाँ चलिए स्टार्ट करते हैं, थैंक यू.
डाउट भेजे।